बाहर रहे हो।
बदलापुर के समय भी आपके साथ हुआ था और फिर अक्टूबर के समय भी आपने कहा कि कैरेक्टर में किस हद तक घुसना है या एक एक्टर के हाथ में होता है या नहीं होता है?
होता है, हंड्रेड परसेंट होता है।
तो आप अपने आप को छोड़ देते हैं कि घुस जाओ इस कैरेक्टर में।
हर फिल्म में तो नहीं छोड़ता हूँ, ये तो ट्रूथ है, बट कभी-कभी ऐसे फिल्में आती है जहाँ आप छोड़ना भी नहीं चाहते और वो फिल्म ही आपको पकड़ के ले जाती है। ऑलमोस्ट लाइक एक आउटर बॉडी एक्सपीरियंस होता है। और वो बदलापुर में हुआ था मेरे साथ एक हद तक, जो थोड़ा स्कैरी था क्योंकि अ, मैं बहुत इमेच्योर था, इनएक्सपीरियंस था, तो मुझे पता नहीं था क्या हो रहा था। इसमें लकीली जब होने लगा मेरे साथ तो सुजीत सर मेरा हाथ पकड़ रहे थे और बोल रहे थे तेरे साथ, because एक सीन था फिल्म में अ, और बहुत इमोशनल सीन था, मुझे आज भी याद है वो सीन जब मैं बाय बोल बोल रहा हूँ कि मैं जाने वाला हूँ यहाँ से, और मैं बताना नहीं चाहता क्योंकि कहानी अब तक आउट नहीं है, अभी रिलीज़ होगी फिल्म, बट मैं बाय बोल रहा हूँ लड़की को ही, and I just broke down. मैं रोने लगा, कुछ पाँच सात मिनट रोने लगा, और वो एक्टिंग वाला रोना नहीं था, मैं जेन्युइनली रोने लगा, मतलब इतनी बुरी तरह रोया कि वो रख भी नहीं सकते फिल्म में, क्योंकि क्योंकि वो, और वो मुझसे नहीं आ रहा था, वो कैरेक्टर कैरेक्टर रो रहा था। और और एक तरफ से मैं खुद को बोल रहा हूँ कि तू क्या कर रहा है, this is so embarrassing, ये मत कर, सब देख रहे हैं सेट पे, you know you can't behave like that. और मैं बच्चे की तरह रो रहा था, मतलब इतनी, मतलब फूट फूट के रो रहा था कुछ।
डीप डाउन वरुण धवन बहुत इमोशनल इंसान है।
हाँ, आई थिंक डीप डाउन हम सब इमोशनल है, पर हम हम सब छुपाते हैं वो चीज़।
नहीं, किसी कैरेक्टर के साथ इस तरीके से जुड़ना, बहुत कम एक्टर्स हैं जो इस तरह की बात कहते हैं।
हाँ, क्योंकि क्या हो जाता है, हमको बताया जाता है कि मतलब हमें इस तरीके से दिखना है, इस तरीके से अपने आप को प्रेजेंट करना है। अगर रोना भी है तो एक अच्छी तरीके से रोना है। आप मुंह अगर ऐसे खोल के ऐसे रोगे तो आप अच्छे नहीं दिखोगे स्क्रीन पे, तो वो मत करना। मैं वो नहीं बिलीव करता हूँ। अगर मैं गंदा भी दिखूँ, पर अगर मैं रो रहा हूँ या मेरा कैरेक्टर रो रहा है उस वक्त, तो वो ये नहीं ध्यान में रखेगा कि वो अच्छा लग रहा है या बुरा लग रहा है। ये चीज़ तो मैंने सेकंड या थर्ड फिल्म में ही ठान ली थी कि मैं वैसा शॉट नहीं दूंगा कि हर शॉट में मुझे अच्छा लगना है, चाहे वो बहुत कमर्शियल फिल्म भी हो। पर जब आप ऐसी फिल्म करते हो जहाँ डायरेक्टर आपको धीरे धीरे ढकेल रहा है कि यार खुल जा, खुल जा, खुल जा, अंदर के जो हर फीलिंग है, हर इमोशन है, ऐसा परफॉर्म करो जैसे कोई कैमरा नहीं है, कोई आपको देख रहा नहीं है, बिल्कुल सिर्फ वो कैरेक्टर है, सिर्फ डैन है। तो जब वो आता है ना, तो फिर आप नहीं कुछ कर रहे हो, कोई ही एक्चुअली सुजीत सरकार आपको करा देता है वो।